सम्राट Vikramaditya इंट्रो। एक ऐसा राजा जिसके किस्से कहानियों में खूब मिलते हैं। इंडियन हिस्ट्री में आपको कई ऐसे योद्धा, शूरवीर, क्रांतिकारी मिल जाएँगे जिनके बारे में बताया गया है। इन शूरवीरों का नाम इतिहास के पन्नों में अमर है, लेकिन भारतीय इतिहास में कुछ ऐसे भी राजा हैं जिनके बारे में हमें ज़्यादा कुछ मालूम नहीं है। हालाँकि ये आज भी कहानी और किस्सों में ज़िंदा ज़रूर हैं। बचपन से हमें इन राजाओं की वीरता के किस्से सुनाए बौना था, क्योंकि सिकंदर ने देशों को लूटा, लेकिन इस भारतीय सम्राट ने शासन किया था। उसका शासन न सिर्फ़ भारत में था, बल्कि पूरे विश्व में था। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि भारत के सबसे ताकतवर और महानतम राजा को भारतीय इतिहास में जगह नहीं दी गई। हेलो दोस्तों, मैं हूँ आरजे अंकित सिद्धू। आप सुन रहे हैं हमारी series Vikramaditya a universal king सिर्फ़ कुकू एफएम पर। आज हम आपको उज्जैन के एक महान शासकों में से एक रह चुके सम्राट Vikramaditya की कहानी बताने जा रहे हैं, जिसे इतिहास में वो मुकाम नहीं दिया गया, क्योंकि कुछ विद्वानों का मानना है कि महाराजा Vikramaditya केवल एक कल्पना है, लेकिन ये बिल्कुल भी सच नहीं है। आज भी उज्जैन में सम्राट Vikramaditya से जुड़ी यादें ज़िंदा हैं। सम्राट विक्रम और बेताल की कहानी भी आपको याद होगी। हालाँकि आज वो पेड़ तो नहीं है, लेकिन शिप्रा किनारे एक टीला है जो उस पेड़ के होने की कहानी को ज़िंदा रखे हुए है। हालाँकि वर्तमान में उस टीले पर एक अघौरी ने अपनी कुटिया बना ली है। विभिन्न इतिहासकारों की इनको लेकर अलग अलग मान्यताएँ हैं। उज्जैन के महान शासकों में से एक रह चुके हैं। इनकी वीरता की वजह से इन्हें शाकरी की उपाधि से भी सम्मानित किया गया। रामराज के बाद अगर किसी वीर पुरुष की चर्चा होती है तो वो केवल सम्राट Vikramaditya, जिन्होंने अपने दौर में रामराज को स्थापित किया था। उनकी प्रजा धर्म पर चलती थी, इस वजह से सम्राट Vikramaditya को न्याय का प्रतीक माना जाता था। एक प्राचीन शायर अल बरूनी ने कुछ इस अंदाज में सम्राट Vikramaditya की पर्सनैलिटी को लेकर कहा है कि धन्य है वे लोग जिन्हें Vikramaditya के शासनकाल में रहने का मौका मिला। हम विदेशी थे, फिर भी उन्होंने हमें अपनाया, हमें अंधेरे से निकाला, हमें हर चीज़ दी। दोस्तों, इस सीरीज़ में बताई गई जानकारी बहुत से अलग सोर्सेज से ली गई है, जैसे न्यूज़पेपर्स, आर्टिकल्स एटसेट्रा। अगर इसमें कुछ कमी रह जाती है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हम इसे सुधारने का पूरा प्रयास करेंगे। तो जुड़ जाइए हमारे साथ इस सीरीज़ में, जिसका नाम है Vikramaditya अ यूनिवर्सल किंग, सिर्फ़ कुकू एफएम पर। आप सुन रहे हैं कुकू एफएम खास series Vikramaditya a universal king. मैं हूँ आरजे अंकित सिद्धू। कुकू एफएम सुने जो मन चाहे।
कौन थे राजा विक्रमादित्य? पूरा परिचय। राजा विक्रमादित्य ये नाम आज की डेट में भले गुम हो गया हो, लेकिन एक वक्त था जब दुश्मन सेना भी राजा विक्रमादित्य से बचती थी। राजा विक्रमादित्य के नाम पर अगर आप गौर करें तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्यों भारतीय इतिहास में इस नाम की चर्चा आज भी होती है। राजा विक्रमादित्य नाम विक्रम और आदित्य से मिलकर बना है। जब आप इसका अर्थ खोजेंगे तो पाएँगे विक्रमादित्य का मतलब होता है पराक्रम का सूर्य या सूर्य के समान पराक्रमी। इस वजह से राजा विक्रमादित्य को विक्रम या विक्रमार्क यानी कि विक्रम प्लस अर्क भी कहा जाता है। महाराजा विक्रमादित्य कब पैदा हुए, इसको लेकर लोगों में अलग अलग राय है। उस वक्त के इतिहासकारों ने अपने अपने हिसाब से इस पर बताया है, लेकिन ऐसा भी माना जाता है कि इनका जन्म 102 ईसा पूर्व के नज़दीक ही हुआ था। विक्रम संवत की माने तो उज्जैन के महाराजाधिराज राजा विक्रमादित्य दो वर्ष पूर्व हुए थे। कली काल के 3000 वर्ष बीत जाने पर 101 ईसा पहले सम्राट विक्रमादित्य का जन्म हुआ। उन्होंने 100 वर्ष तक राज किया। विक्रमादित्य के जन्म को लेकर अलग अलग तरह के दावे किए जाते हैं। इस दावे की माने तो इसमें कहा गया है कि उनका जन्म भगवान शिव के वरदान से हुआ था। इसके साथ ही भगवान शिव ने उनका नामकरण जन्म से पहले ही कर दिया था। ऐसी मान्यता है कि इसी वजह से विक्रमादित्य ने पूरी ज़िंदगी अन्याय का साथ नहीं दिया। उनके जन्म को लेकर महेसरा सूरी जैनी साधु ने एक बड़ा खुलासा किया था। इनकी माने तो उज्जैन के एक बहुत बड़े शासक थे, जिनको लोग गर्दा भिल्ला के नाम से जानते थे। लेकिन एक दिन उन्होंने अपनी पावर का गलत इस्तेमाल किया और एक सन्यासिनी का अपहरण कर लिया था। हालाँकि सन्यासिनी का भाई अपनी बहन को बचाने के लिए शक शासक के पास मदद मांगने के लिए गया। इसके बाद शक शासक ने उसकी पूरी मदद की और इसका नतीजा यह हुआ कि गर्दा भिल्ला से जंग करके शक शासक ने उस सन्यासिनी को रिहा करवा लिया। इसके बाद गर्दा भिल्ला को जंगल में छोड़कर चले आते हैं, जहाँ पर गर्दा भिल्ला को जंगली जानवरों ने अपना शिकार बना लिया। महेसरा सूरी जैनी साधु के अनुसार विक्रमादित्य उसी गर्दा भिल्ला के बेटे थे। वहीं दूसरी तरफ़ शक शासकों को अपनी पावर का अंदाज़ा लग चुका था। इसके बाद शक शासकों ने एक प्लानिंग के तहत अपने शासन को आगे बढ़ाने के लिए दूसरे राज्यों में अटैक करना शुरू कर दिया और अपने साम्राज्य का विस्तार किया। उधर विक्रमादित्य अपने पिता के साथ हुए अन्याय से अनजान थे, लेकिन जब उनको पता चला कि शक शासकों ने उनके पिता के साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया था और उनको जेल में बंद किया था, इतना ही नहीं उनको जंगल में छोड़ दिया था ताकि जंगली जानवर उनके पिता को अपना निवाला बना लें। इसके बाद विक्रमादित्य ने बचपन में ही तय कर लिया था कि वो आने वाले वक्त में शक शासकों को इस धरती से मिटा कर रख देंगे। कुछ इतिहासकारों की माने तो उस समय उज्जैन के राजा भृतहरि ने राज छोड़कर श्री गुरु गोरक्षनाथ जी से योग की दीक्षा ले ली और तपस्या करने जंगलों में चले गए।
ऐसे में उन्होंने अपना सब कुछ अपने छोटे भाई विक्रमादित्य को दे दिया। वीर विक्रमादित्य भी गुरु गोरक्षनाथ से गुरु दीक्षा लेकर राजपाट संभालने लगे और आज उन्हीं के कारण सनातन धर्म बचा हुआ है, हमारी संस्कृति बची हुई है। वहीं अपने पिता के साथ हुए बुरे बर्ताव से भी विक्रमादित्य काफ़ी गुस्से में थे और विक्रमादित्य बदले की आग में जलने लगे थे। फिर वो घड़ी भी आ गई जब विक्रमादित्य ने शक शासकों को हराकर अपना दबदबा कायम किया। इसके बाद विक्रमी संवत की शुरुआत हुई। सन अठहत्तर के नज़दीक महाराजा विक्रमादित्य ने शक शासकों को हराकर अपने पिता की मौत का बदला ले लिया था। विक्रमादित्य ने आगे चलकर एक वीर सम्राट के रूप में अपने आप को स्थापित किया था। विक्रमादित्य उज्जैन के राजा थे। उस वक्त उज्जैन को अवंतिका के नाम से जाना जाता था और ये मालवा क्षेत्र का एक नगर कहलाता था। हालाँकि मौजूदा दौर में मालवा मध्य प्रदेश राज्य का एक अहम हिस्सा है। अवंतिका की गणना सप्तपुरियों में की जाती है। इसी जगह पर ज्योतिर्लिंग के साथ ही शक्तिपीठ भी बनाया गया था। होली नदी क्षिप्रा के तट पर बसे कई शहरों में कई महान राजा हुए हैं। उन्हीं में से एक हैं चक्रवर्ती सम्राट विक्रमादित्य। सम्राट विक्रमादित्य को लोग विक्रम सेन के नाम से भी जानते थे। जहाँ तक पहले चक्रवर्ती सम्राट की बात है तो पहले ऋषभ के बेटे राजा भरत थे। उनके चलते अजनाभगढ़ का नाम भारत पड़ा था। विक्रम बेताल और सिंहासन बत्तीसी की कहानियाँ विक्रमादित्य से ही जुड़ी हैं। जहाँ तक उनकी Family की बात है, उनकी एक बहन थी जिनका नाम मैनावती था। वहीं उनके एक भाई थे जिनका नाम भर्तृहरि महाराज था। उनकी माँ का नाम सौम्य दर्शना था। सम्राट विक्रमादित्य की पाँच पत्नियाँ थीं। उनके नाम थे मलावती, मदन लेखा, पद्मिनी, चेल और चिलमा देवी। सम्राट विक्रमादित्य के दो बेटे विक्रमचरित और विनयपाल थे, जबकि उनकी दो बेटियाँ विद्योत्तमा तथा वसुंधरा थीं। उनका एक भांजा था जिसका नाम गोपीचंद था। हालाँकि भारतीय इतिहास को लिखने वाले मुगलों, अंग्रेज़ों और वामपंथियों ने इस महान वीर विक्रमादित्य को शामिल नहीं किया। इतना ही नहीं, उनके जुड़े इतिहास को मिटाने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी गई। राजा विक्रम का भारत की अलग अलग भाषाओं जैसे संस्कृत, प्राकृतिक, अर्धमागधी, हिंदी, गुजराती, मराठी जैसी लैंग्वेज में कई किताबों में ज़िक्र मिलता है। उनकी वीरता, उदारता, दया, क्षमा आदि गुणों की अनेक कथाएँ भारतीय साहित्य में भरी पड़ी हैं। विक्रमादित्य से जुड़ी जानकारी को छिपाया गया और लोगों को गलत जानकारी दी गई, लेकिन सच तो कुछ और था। विक्रमादित्य उस दौर में सबसे महान व्यक्ति के तौर पर देखे जाते थे। उनकी बाजुओं में इतनी ताकत थी कि उनका शासन न सिर्फ़ भारत, बल्कि अरब और मिस्र तक फैला था और पूरी दुनिया में वीर विक्रमादित्य की चर्चा होती थी। विक्रमादित्य अपनी नॉलेज, बहादुरी और जस्टिस के लिए मशहूर रहे हैं। उनके दरबार में नवरत्न रहते थे। इतिहासकारों की माने तो विक्रमादित्य बड़े पराक्रमी थे।
और उन्होंने शासकों को धूल चटाई थी। सम्राट Vikramaditya एक ऐसे सम्राट जो युद्ध से जुड़ी हर कला में निपुण थे। Vikramaditya एक ऐसे राजा थे जिन्होंने भारत की भूमि से विदेशी ताकतों को जड़ से उखाड़ फेंका। इतिहास में बताया गया है कि जब शकों ने ज्यादा आतंक मचाया था, तब छप्पन ईसा पूर्व में सम्राट Vikramaditya ने शकों को पूरी तरह से खत्म कर दिया था और जीत हासिल कर शकारी कहलाए। Vikramaditya के शौर्य का वर्णन करते हुए समकालीन अबुल गाजी लिखता है कि जहाँ परमार विक्रम का दल आक्रमण करता था, वहाँ शत्रुओं की लाशों के ढेर लग जाते थे और शत्रु दल मैदान छोड़कर भाग जाते थे। जूलियस सीजर का जब Vikramaditya ने तोड़ा था गुरूर। इंडियन हिस्ट्री के कई ऐसे रहस्य अभी सामने आने बाकी हैं। कई ऐसी चीजें हैं जो हिस्ट्री में अभी भी नहीं पढ़ाई जाती हैं, उनका जिक्र तक नहीं किया जाता है। दरअसल कुछ लोगों को लेकर इतिहासकारों में मतभेद है, लेकिन आज भी पुरानी किताबों में उन लोगों के बारे में जिक्र किया गया है। ऐसे कई राजा हुए जिनके बारे में इंडियन हिस्ट्री में ना के बराबर जिक्र है, लेकिन पुरानी किताबों में और कई ऐसी चीजें मिली हैं जिससे हमें उनके बारे में पता चला है। दोस्तों, हमने आपको पिछले एपिसोड में Vikramaditya से जुड़ी कई ऐसी बातें बताई जो शायद किसी को नहीं मालूम थी, क्योंकि इंडियन हिस्ट्री में Vikramaditya जैसा महान राजाओं का जिक्र सही तरीके से नहीं किया गया और उनसे जुड़ी कई बातों को इतिहास के पन्नों में दफन कर दिया गया। भारत के इतिहास के पन्नों में अकबर के नवरत्न से इतिहास भर दिया गया है, लेकिन महाराज Vikramaditya के नवरत्नों की चर्चा किसी भी किताब में नहीं है। Vikramaditya के नवरत्नों के बारे में हम आगे के एपिसोड्स में चर्चा करेंगे। दोस्तों, हमने आपको पहले भी बताया था कि सम्राट Vikramaditya का शासन न सिर्फ भारत में था बल्कि पूरी दुनिया में कायम था। सम्राट Vikramaditya के शासनकाल के मैप को देखकर ही आप इनकी भव्यता का अंदाजा लगा सकते हैं। आज का पूरा Bharat, Pakistan, Afghanistan, Tajikistan, Uzbekistan, Kazakhstan, तुर्की, अफ्रीका, अरब, नेपाल, थाईलैंड, इंडोनेशिया, कंबोडिया, श्रीलंका, चीन और रोम तक राजा Vikramaditya का राज्य फैला हुआ था। उन्होंने रोम के राजा और शक राजाओं को मिलाकर पिचानवे देश जीते थे। आज पूरी दुनिया में डेमोक्रेसी यानी लोकतंत्र का ढिंडोरा पीटा जाता है, लेकिन क्या आपको पता है कि सबसे पहले किसने डेमोक्रेसी की शुरुआत की थी? डेमोक्रेसी की शुरुआत करने वाले कोई और नहीं बल्कि सम्राट Vikramaditya थे, जिन्होंने उस दौर में डेमोक्रेसी की नींव रखी थी। परमार वंश के राजपूत राजा Vikramaditya के शासनकाल में सेनापति प्रजा खुद चुनती थी। इतना ही नहीं, आजकल जो पावर अमेरिका या रूस के राष्ट्रपति के पास है, वैसी ही पावर राजा Vikramaditya के सेनापति के पास होती थी। लेकिन वो सारा काम Vikramaditya के इंस्ट्रक्शन में ही किया करते थे। Vikramaditya की सबसे अच्छी बात थी, वो खुद को राजा नहीं मानते थे, बल्कि वो खुद को प्रजा का सेवक बताते थे।
दोस्तों, पहला शक राजा मास था। उसने ईसा की सदी से पूर्व गंधार को जीत लिया था। उसके बाद एजेस नाम के एक राजा ने गद्दी संभाली और उसने शक के राज्य को आगे बढ़ाकर पंजाब तक कर दिया। शक राजा गवर्नर के पैटर्न पर स्टेट को चलाते थे। दरअसल इसमें एक महाराजा होता था जो पूरा कंट्रोल करता था और उसी के अंडर में बाकी लोगों को ज़िम्मेदारी दी जाती थी। इन्हीं शक राजाओं से प्रेरित गवर्नर क्षत्रप कहलाते थे। इन गवर्नरों ने तक्षशिला से मथुरा तक राज किया है। ये शक लोग विंध्याचल पार करके दक्षिण की ओर भी गए। इसलिए विक्रमादित्य को मालवा और गुजरात के आसपास शकों यानी छत्रापों से लड़ना पड़ा। विक्रमादित्य ने इनको बुरी तरह हराते हुए पूरी तरह से खत्म कर दिया था। आपको बताना चाहेंगे कि विक्रमादित्य मालवा राजपूत जाति से थे, जो आज परमार कहलाते हैं। वहीं इनको लेकर पूरा वर्णन हरिवंश पुराण में है। इनको चंद्रवंशी क्षत्रिय कहा जाता था। मालवा वंश के लोगों ने महाभारत में कौरवों का साथ दिया था। अभी भी कुछ मल्लवंशी क्षत्रिय नेपाल की तराई में रहते हैं। विक्रमादित्य ने शकों, हूणों को मारकर अरब तक खदेड़ दिया और शकरी की उपाधि ग्रहण की। ऐसा कहा जाता है कि अरब का वास्तविक नाम अरब स्थान है। अरब स्थान शब्द आया संस्कृत शब्द अटव स्थान से, जिसका अर्थ होता है घोड़ों की भूमि, और हम सभी को पता है कि अरब घोड़ों के लिए प्रसिद्ध है। जब रोम के राजा को सम्राट विक्रमादित्य ने घुटनों पर ला दिया था, तब सम्राट विक्रमादित्य का डंका पूरे विश्व में बजने लगा और वही हज़ारों मील दूर रोम के राजा की आँखों में सम्राट विक्रमादित्य खटकने लगे। लेकिन उनमें इतना दम नहीं था कि वो सम्राट विक्रमादित्य को चैलेंज कर सकें। जहाँ एक और विक्रमादित्य की ताकत लगातार बढ़ रही थी तो दूसरी ओर रोम चाहकर भी विक्रमादित्य को रोक नहीं पा रहा था। सैकड़ों साल पहले सम्राट पोरस की छोटी सी आर्मी ने सिकंदर और चंद्रगुप्त की आर्मी सेल्यूकस को आसानी से चित कर दिया था। इस वजह से रोम पूरी तरह से डरा हुआ था और इसी वजह से वो विक्रमादित्य से सीधे तौर पर लड़ना नहीं चाहता था। इस वजह से उस वक्त रोम का राजा जूलियस सीजर सीधे तौर पर विक्रमादित्य से लड़ना नहीं चाह रहा था, लेकिन उसका टारगेट था किसी भी तरह से सम्राट विक्रमादित्य के राज को तहस नहस किया जाए। इसके लिए उसने एक ठोस प्लानिंग बनाई और फिर उसी प्लानिंग के तहत काम शुरू कर दिया। हालाँकि तब किसी को नहीं मालूम था कि सम्राट विक्रमादित्य के खिलाफ रोम का राजा जूलियस सीजर कोई बड़ा प्लान तैयार कर रहा है। रोम के राजा ने सम्राट विक्रमादित्य को अपने जाल में फंसाने के लिए बेहद नायाब तरीका अपनाया था। इतिहास और उस वक्त की किताबों पर गौर किया जाए तो इसमें बताया गया है कि जूलियस सीजर ने कितना खतरनाक प्लान बनाया था, लेकिन उसका यही प्लान उसी पर भारी पड़ गया था। जूलियस सीजर को यह मालूम था कि सम्राट विक्रमादित्य को चैलेंज नहीं किया जा सकता है, क्योंकि वो इतने ज़्यादा पावरफुल थे कि वो आसानी से जूलियस सीजर पर विजय हासिल कर लेते। जूलियस सीजर ने रोम के लोगों पर जुल्म और सितम ढहाना शुरू कर दिया ताकि सम्राट विक्रमादित्य का ध्यान उसकी तरफ़ जाए।
इसके बाद रोम के राजा जूलियस सीजर ने अपने सक्सेसर ऑक्टेवियन को जानबूझकर सम्राट Vikramaditya के पास भेजा था, ताकि मदद के बहाने किसी तरह से सम्राट Vikramaditya को रोम बुलाया जा सके और फिर मौका पाकर सम्राट Vikramaditya को कैद करके उनसे बदला लिया जा सके। रोम के राजा जूलियस सीजर ने सोची समझी साजिश को अंजाम दिया था और उसको यकीन था कि सम्राट Vikramaditya जरूर रोम की जनता को बचाने के लिए उसके यहाँ आएँगे और फिर वो मौके का फायदा उठाकर सम्राट Vikramaditya को कैद करके भारत पर अटैक करेंगे। सम्राट Vikramaditya को खत्म करके भारत को जीता जा सकता है। जूलियस सीजर की प्लानिंग का पहला स्टेप कामयाब भी रहा, लेकिन इसके बाद कहानी पूरी तरह से बदल गई। रोम के राजा जूलियस सीजर ने अपने सक्सेसर ऑक्टेवियन को सम्राट Vikramaditya के पास भेजा और उसने बताया कि रोम की जनता इस वक्त बहुत परेशान है और लोगों को मारा जा रहा है, तरह-तरह के जुल्म और सितम किए जा रहे हैं। उसने आगे कहा कि आप किसी तरह से रोम को बचा लीजिए, नहीं तो पूरा रोम खत्म हो जाएगा। इतना सुनना था कि सम्राट Vikramaditya का पारा चढ़ गया और एकदम से गुस्से में आ गए। सम्राट Vikramaditya की एक खासियत थी कि वो किसी को परेशानी में नहीं देख सकते थे, इसलिए उन्होंने फौरन फैसला किया कि वो रोम की जनता को बचाएँगे और इसके लिए उन्होंने एक छोटी आर्मी तैयार कर ली और उसकी कमान को खुद अपने हाथों में लिया। इसके बाद रोम की तरफ रवाना हो गए ताकि रोम के राजा जूलियस सीजर को सबक सिखाया जा सके। उधर जूलियस सीजर जैसा चाहता था वैसा हो रहा था। उसकी प्लानिंग भी यही थी कि किसी तरह से सम्राट Vikramaditya को रोम लाया जाए। इसके लिए उसने अपनी खतरनाक आर्मी को खास तौर पर तैयार कर रखा था, लेकिन जूलियस सीजर की यह तरकीब उसी पर भारी पड़ गई और उसकी पूरी प्लानिंग एक झटके में सम्राट Vikramaditya ने खत्म कर दी। हालाँकि हमला पहले सम्राट Vikramaditya ने नहीं किया था, बल्कि जूलियस सीजर ने अचानक से Vikramaditya की आर्मी पर धावा बोल दिया था। जूलियस सीजर को लग रहा था कि सम्राट Vikramaditya आधी अधूरी तैयारी के साथ यहाँ पर आए और आसानी से उनको कैद कर लिया जाएगा, लेकिन जूलियस सीजर की ये बहुत बड़ी भूल थी। सम्राट Vikramaditya की आर्मी ने रोम को जवाब दिया तो जूलियस सीजर की पूरी आर्मी में एकाएक दहशत और भगदड़ मच गई थी। जूलियस सीजर को भी ये उम्मीद नहीं थी कि इतनी आसानी से उसकी आर्मी घुटने टेक देगी। इसके बाद जूलियस सीजर ने सम्राट Vikramaditya के गुस्से से बचने के लिए और जान बचाने के लिए महल में वो जा छुपा, लेकिन सम्राट Vikramaditya ने रोम की आर्मी को पूरी तरह से खत्म कर दिया और उसके महल में पहुँच गए। इसके बाद जूलियस सीजर को बंदी बना लिया गया। जो ख्वाब जूलियस सीजर देख रहा था कि वो सम्राट Vikramaditya को कैद कर लेगा, लेकिन यहाँ एकदम उल्टा हुआ।
जूलियस सीजर को भारत लेकर आए और रोम को भारत ने अपने में मिलाया। इसके साथ ही रोम की जनता को जूलियस सीजर के खौफ से निजात दिलाया। जूलियस सीजर को सजा के तौर पर रोजाना उज्जैन की गलियों में घुमाया जाने लगा, जिससे उसे पता चले कि प्रजा को कैसे रखा जाता है। प्रजा गुलाम नहीं होती, बल्कि राजा प्रजा का सेवक होता है। जब विक्रमादित्य को लगा कि जूलियस सीजर को अपनी गलती का एहसास हो गया तो उन्होंने उससे संधि पत्र लिखवाकर उसे दोबारा अपनी प्रजा पर अत्याचार न करने का आदेश देकर रोम को उसे फिर सौंप दिया। जानिए सम्राट विक्रमादित्य के नौरत्न का जिनका बजता था डंका। इंडियन हिस्ट्री काफी रोचक है, लेकिन हम अक्सर उन लोगों को याद नहीं करते हैं जिन्होंने हमेशा इस देश की संस्कृति और रीति रिवाजों को जिंदा रखा। ये बात ठीक है कि जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए तरक्की करनी चाहिए, लेकिन अपनी संस्कृति को जिंदा रखना बेहद जरूरी है। हमारे पूर्वजों ने इस देश के लिए क्या-क्या किया, इसको जानना बेहद जरूरी है। आज अगर इंडियन हिस्ट्री को सही से देखेंगे तो उसमें कई ऐसी बातें पता चलेंगी जिसे जानना आपके लिए आज की डेट में बहुत जरूरी है। कई ऐसे किस्से हैं जो आपको जिंदगी का नजरिया बदलने पर मजबूर कर सकते हैं। दोस्तों, सम्राट विक्रमादित्य के दरबार में पढ़े लिखे लोगों का भारी जमावड़ा हुआ करता था। राजा विक्रमादित्य के दरबार के नवरत्नों को लेकर भी खूब चर्चा होती है। आखिर ये नवरत्न कौन थे जिनके बारे में आज भी किताबों में जिक्र हुआ करता है? सम्राट विक्रमादित्य के दरबार में नवरत्नों के नाम धन्वंतरी, क्षपणक, अमर सिंह, शंकु बेताल भट्ट, घटक पर, कालिदास, वराह मिहिर और वर रुचि कहे जाते हैं। सम्राट विक्रमादित्य के दरबार में धन्वंतरी की चर्चा भी खूब होती है। भारतीय साहित्य पर गौर किया जाए तो इसमें आपको कई जगह धन्वंतरियों के बारे में जिक्र मिल जाएगा। धन्वंतरी में तीन चीजें अहम होती हैं, उनमें दैविक, वैदिक और ऐतिहासिक को शामिल किया गया है। आयुर्वेद साहित्य में धन्वंतरी को वैद्य बताया गया है। असल में उस वक्त डॉक्टर नहीं बल्कि धन्वंतरी होते थे जो सभी बीमारियों का जड़ से इलाज करते थे। भारतीय आयुर्वेद साहित्य में इसको लेकर डिटेल में बताया गया है। जहां तक सवाल दैविक धन्वंतरी का है तो ये लोग उस दौर में देवताओं का इलाज करते थे। इनको लेकर भी आपको कई तरह की स्टोरी सुनने को मिल सकती हैं। वहीं इंडियन हिस्ट्री में दो दो धन्वंतरियों का जिक्र खास तौर पर मिलता है। इनमें पहला वाराणसी के क्षत्रिय राजा दिवोदास और दूसरा वैद्य परिवार के धन्वंतरी। इन दोनों का काम था लोगों का इलाज करना और उनको ठीक करना। वहीं भाव मिश्र के कथन की माने तो सुश्रुत के शिक्षक धन्वंतरी शल्य चिकित्सा के विशेषज्ञ थे, जो कि सुश्रुत गुप्त काल के दौर पर बात की जा रही है। वहीं विक्रम युगीन धन्वंतरी कोई और इंसान है, लेकिन इससे एक बात तो स्पष्ट हो गई है कि पहले वैद्यों को धन्वंतरी कहा जाता था। इसी वजह से दैविक से लेकर ऐतिहासिक युग तक अनेक धन्वंतरियों के बारे में बताया गया है। विक्रमादित्य की आर्मी में धन्वंतरी किसी डॉक्टर से कम नहीं थे और वो लोग उस दौर में लोगों को किसी भी बीमारी से बचाने के लिए या फिर उनका इलाज करने के लिए आगे रहते थे।
धन्वंतरी द्वारा लिखित ग्रंथों के ये नाम मिलते हैं। रोग निदान, वैद्य चिंतामणि, विद्या प्रकाश चिकित्सा, धन्वंतरी निघंटु, वैद्यक भास्करोदय तथा चिकित्सा सार संग्रह। ऐसे में विक्रमादित्य के दरबार में धन्वंतरी खास अहमियत रखते थे। विक्रमादित्य के दरबार में शंकु का ज़िक्र भी सुनने को मिल चुका है। राजा विक्रमादित्य के दरबार में शंकु को काफ़ी पसंद किया जाता है। शंकु किसी का भी भविष्य बताने में माहिर थे। विक्रमादित्य इन्हें विद्वान ज्योतिष शास्त्री मानते थे। हालाँकि उनके बारे में ज़्यादा ज़िक्र देखने को नहीं मिला, लेकिन उस दौर में ज्योति वृद्धाभरण में इन्हें कवि के तौर पर पेश किया गया है। इतिहास में शंकु का ज़िक्र मिला है। शंकु को लेकर कहा जाता है कि ये शबर स्वामी के पुत्र हुआ करते थे। शबर स्वामी क्षत्रिय, वैश्य, ब्राह्मण और शूद्र जाति की एक एक पत्नी थी। उनकी क्षत्रिय पत्नी से वराह मिहिर, वैश्य पत्नी से भृतहरि और विक्रमादित्य, ब्राह्मण पत्नी से हरिश्चंद्र वैद्य और शंकु तथा शूद्र पत्नी से अमर सिंह का जन्म हुआ। शबर स्वामी शबर भाष्य के रचयिता थे, लेकिन ये भी सच है कि शंकु क्या थे, ये बताना काफ़ी मुश्किल है। विक्रम की सभा में क्षपणक काफ़ी बड़ा नाम हुआ करते थे। हिंदू कम्युनिटी के लोग जैन साधुओं को ही क्षपणक नाम से पुकारते थे। दिगंबर जैन साधु नग्न क्षपणक कहे जाते थे। ऐसे प्रमाण मिलते हैं कि क्षपणक लोग भेस बदल कर घूमते थे और कई तरह की जानकारी हासिल करते थे। इन्हें उस दौर में गुप्तचरों की तरह देखा जाता था। महाक्षपणक और क्षपणक नामक लेख में श्री परशुराम कृष्ण गोड़े ने अनेकार्थ ध्वनि मंजरी नामक कोश के रचयिता को क्षपणक माना है। इस ग्रंथ का समय 800 से 900 ईस्वी का माना जाता है। विक्रमादित्य के दरबार में बेताल भट्ट सबसे फ़ेमस रत्न के तौर पर देखे जा सकते हैं। बेताल भट्ट को लेकर कई तरह की स्टोरी देखने को मिल सकती है। आज भी वेताल भट्ट के बारे में जानना चाहते हैं, लेकिन उस दौर में विक्रमादित्य के दरबार में इनका होना किसी हैरानी से कम नहीं है। दरअसल इसकी सबसे बड़ी वजह थी वेताल भट्ट को भूत प्रेत का पंडित बताना। ऐसे में लोग ये सवाल करते थे कि आखिर कैसे विक्रमादित्य के दरबार में वेताल भट्ट मौजूद थे। इसके अलावा उनको लेकर कई तरह की स्टोरी भी आज भी देखने को मिलती हैं, लोग उसे खूब पसंद करते हैं। पुराने इतिहास पर गौर करें तो भट्ट अथवा भट्टारक उपाधि पंडितों को दी जाती थी। वेताल भट्ट का यहाँ मतलब होता है कि भूत प्रेत पिशाच साधना करने वाला इंसान। दूसरी ओर प्रोफेसर भट्टाचार्य के मत से संभवतः वेताल भट्ट ही वेताल पंचविंशतिका नामक ग्रंथ के कर्ता रहे होंगे। वेताल भट्ट उज्जैनी के शमशान और विक्रमादित्य के साहित्य कृत्यों से परिचित थे। संभवतः इसीलिए उन्होंने वेताल पंचविंशतिका नामक कथा ग्रंथ की रचना की होगी। इसको लेकर कहा गया है कि विक्रमादित्य ने अपनी पावर से अग्नि वेताल को अपने वश में कर लिया था। इतना ही नहीं, अग्नि वेताल नज़र नहीं आता था।
लेकिन वो अदृश्य होकर भी Vikramaditya की मदद ज़रूर करता था। कहा जाता है कि Vikramaditya ने बेताल की सहायता से असुरों, राक्षसों और दुराचारियों को खत्म किया होगा। वररुचि एक तरह से काव्य की रचना यानी लिखते थे। वररुचि ने पत्र कौमुदी नामक काव्य को लिखा था। पत्र कौमुदी काव्य के आरंभ में उन्होंने लिखा है कि Vikramaditya के आदेश से ही वररुचि ने पत्र कौमुदी काव्य की रचना की। इन्होंने विद्या सुंदर नामक एक अन्य काव्य भी लिखा। इसकी रचना भी उन्होंने Vikramaditya के आदेश से की थी। हालाँकि आप अगर और गहराई में जाएँगे तो पता चलेगा प्रबंध चिंतामणि में वररुचि को Vikramaditya की पुत्री का गुरु कहा गया है। वासवदत्ता के लेखक संबंधु को वररुचि का भागीने कहा गया है, लेकिन इसको लेकर ज्यादा नहीं बताया गया है। घटक पर Vikramaditya के दरबार में एक महान कवि के तौर पर देखे जाते थे। ऐसा प्रमाण मिलता है वो कालिदास के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलते थे और कविता की दुनिया में उस वक्त उनका बड़ा नाम हुआ करता था। उनके बारे में एक और बड़ी बात सामने आई है कि उन्होंने प्रतिज्ञा ली थी कि जो भी कवि उन्हें यमक रचना में पराजित कर देगा वो उसके घर घड़े के टुकड़े से पानी भरेंगे। हालाँकि प्राचीन इतिहास में उनके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। इनके बारे में दो लघु काव्य सामने आ चुके हैं। इनमें से काव्य 22 पेज की एक अच्छी काव्य है। इस काव्य में विक्रम काल की पूरी छाप देखी जा सकती है। ये काव्य घटक पर काव्य के नाम से प्रसिद्ध है। ये दूत काव्य है। इसमें मेघ के द्वारा संदेश भेजा गया है। घटक पर रचित दूसरा काव्य नीतिसार माना जाता है। इसमें 21 श्लोकों में नीति का सुंदर विवेचन किया गया है। इनके प्रथम काव्य पर अभिनव गुप्त, भरत मल्लिका, शंकर गोवर्धन, कमलाकर, वैद्यनाथ आदि प्रसिद्ध विद्वानों ने टीका ग्रंथ लिखे। Vikramaditya के नवरत्नों में अमर सिंह का जिक्र आता है। अमर सिंह को लेकर राजशेखर की काव्य मीमांसा में जिक्र किया गया है कि संस्कृत का सर्वप्रथम कोश अमर सिंह का नाम लिंगानुशासन है, जो उपलब्ध है तथा अमर कोश के नाम से प्रसिद्ध है। अमर कोश में कालिदास के नाम का जिक्र किया गया है। बुद्ध गया के अभिलेख लिखा गया है कि Vikramaditya संसार के प्रसिद्ध राजा हैं। उनकी सभा में नव विद्वान हैं जो नवरत्न के नाम से जाने जाते हैं। उनमें अमरदेव नाम का विद्वान राजा का सचिव बताया गया है। वो बहुत बड़ा विद्वान और राजा का प्रिय पात्र है। महाकवि कालिदास को कौन नहीं जानता है। ये बहुत कम लोगों को पता है कि महाकवि कालिदास Vikramaditya की सभा के प्रमुख रत्न के तौर पर थे। इतिहास में कालिदास को जगह दी गई है और सम्मान के साथ उनको देखा जाता है। वो आज किताबों में जिंदा हैं और उनके द्वारा लिखी गई सैकड़ों चीजों को लेकर सहज रखते हैं। राजा Vikramaditya की सभा में वराह मिहिर नामक ज्योतिष का सबसे बड़ा पंडित शामिल था, जो उस दौर में काफी फेमस था। पंडित सूर्य नारायण व्यास के अनुसार विक्रम की सभा वे ज्योतिष के ज्ञाता थे। वृद्ध वराह मिहिर के रूप में इनका जिक्र मिल जाएगा। उन्होंने ज्योतिष विषयक अनेक ग्रंथों का प्रणयन किया है। वे ग्रंथ हैं वृहद संहिता, वृहद जातक, समास संहिता, लघु जातक, पंच सिद्धांतिका, विवाह पटल, योग यात्रा, वृहत यात्रा, लघु यात्रा। वराहमिहिर ने अपने ग्रंथों में यवनों के प्रति आदर प्रकट किया है। उन्होंने 36 ग्रीक शब्दों का प्रयोग किया है, परंतु उन शब्दों का रूपांतर संस्कृत में कर प्रयोग किया है। उन्होंने यवन ज्योतिषों के नामों का भी उल्लेख किया है। इससे एक बात तो पता चलती है कि ग्रीक के साथ जो भी बिज़नेस रिलेशन थे, वो शायद इन्हीं के देन थे। भारत को सोने की चिड़िया किसने कहा? जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। ये गाना हर हिंदुस्तानी जुबां पर आज भी ज़िंदा है। रफी साहब की आवाज़ में वो रूहानियत थी कि जो उनका ये गीत सुनता है, उनका वो दीवाना हो जाए। लेकिन आपने कभी सोचा है कि आखिर ऐसी कौन सी वजह थी जिसकी वजह से भारत को सोने की चिड़िया कहकर पुकारा जाने लगा? सबसे पहले किसने भारत को सोने की चिड़िया के नाम से पुकारा था? ये सवाल आपके जहन में आ सकता है। आखिर भारत का वो कौन सा इतिहास है जो इतना ज़्यादा खुशहाल था कि लोग भारत को सोने की चिड़िया कहने पर मजबूर हो गए? दरअसल भारत का इतिहास काफ़ी पुराना है, लेकिन एक वक्त ऐसा था जब भारत वाकई सोने की चिड़िया की तरह था। अगर भारत सोने की चिड़िया ना होता तो इसे लूटने के लिए अंग्रेज़ नहीं आते। इतना ही नहीं, भारत को लूटने के लिए हर दौर में कोशिश की गई है। एक टाइम था जब भारत दुनिया के सबसे अमीर देशों में शुमार हुआ करता था। आलम तो यह था कि उस दौर में दुनिया के कई देश भारत पर शासन करने का सपना देखते थे। इस वजह से भारत पर कई बार लोगों ने कब्जा करने के लिए अटैक किया। कई राजाओं ने यहाँ पर बड़ी आसानी से लंबा वक्त राज किया। वहीं हमारे देश पर अंग्रेज़ों ने भी काफ़ी लंबे समय तक अपना राज कायम रखा था। भारत को सोने की चिड़िया कई वजहों से कहा जाता था। उस दौर में भारत के राजाओं के पास पैसा और प्रॉपर्टी दोनों खूब हुआ करती थी। भारत के पास कॉटन, आयरन और सोना खूब होता था। इन चीज़ों को अन्य देश के लोगों द्वारा खरीदा जाता था। हम अक्सर रामराज की बात करते हैं। रामराज की बात इसलिए होती है कि उस वक्त भगवान राम के शासन में समाज का हर आदमी खुशहाल और अच्छी ज़िंदगी गुजारता था। भगवान राम की नज़र में हर इंसान एक समान था और उनके दौर में जस्टिस हर किसी को मिलता था। उनकी नज़र में ना कोई गरीब था और ना ही कोई अमीर। हालाँकि आज के दौर में रामराज की कल्पना करना बेमानी होगी, लेकिन उज्जैनी नगरी के राजा विक्रमादित्य भगवान राम के नक्शे कदम पर चल रहे थे। उन्होंने रामराज की स्थापना कर डाली थी। इसका नतीजा ये रहा कि उनके दौर में कोई भी आदमी परेशान नहीं था। वहीं रामराज के साथ उन्होंने उस दौर के हिंदुस्तान की इकोनॉमी को बुलंदियों पर पहुँचा दिया था। चारों तरफ़ खुशहाली थी। इनके शासनकाल में लोग गरीब नहीं हुआ करते थे, बल्कि उनके पास अच्छा पैसा होता था और दुख दर्द तकलीफों से ये लोग दूर रहते थे, क्योंकि राजा विक्रमादित्य जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा, वो भारत देश है मेरा। ये गाना हर हिंदुस्तानी जुबां पर आज भी ज़िंदा है। रफी साहब की आवाज़ में वो रूहानियत थी कि जो उनका ये गीत सुनता है, उनका वो दीवाना हो जाए। लेकिन आपने कभी सोचा है कि आखिर ऐसी कौन सी वजह थी जिसकी वजह से भारत को सोने की चिड़िया कहकर पुकारा जाने लगा? सबसे पहले किसने भारत को सोने की चिड़िया के नाम से पुकारा था? ये सवाल आपके जहन में आ सकता है। आखिर भारत का वो कौन सा इतिहास है जो इतना ज़्यादा खुशहाल था कि लोग भारत को सोने की चिड़िया कहने पर मजबूर हो गए? दरअसल भारत का इतिहास काफ़ी पुराना है, लेकिन एक वक्त ऐसा था जब भारत वाकई सोने की चिड़िया की तरह था। अगर भारत सोने की चिड़िया ना होता तो इसे लूटने के लिए अंग्रेज़ नहीं आते। इतना ही नहीं, भारत को लूटने के लिए हर दौर में कोशिश की गई है। एक टाइम था जब भारत दुनिया के सबसे अमीर देशों में शुमार हुआ करता था। आलम तो यह था कि उस दौर में दुनिया के कई देश भारत पर शासन करने का सपना देखते थे। इस वजह से भारत पर कई बार लोगों ने कब्जा करने के लिए अटैक किया। कई राजाओं ने यहाँ पर बड़ी आसानी से लंबा वक्त राज किया। वहीं हमारे देश पर अंग्रेज़ों ने भी काफ़ी लंबे समय तक अपना राज कायम रखा था। भारत को सोने की चिड़िया कई वजहों से कहा जाता था। उस दौर में भारत के राजाओं के पास पैसा और प्रॉपर्टी दोनों खूब हुआ करती थी। भारत के पास कॉटन, आयरन और सोना खूब होता था। इन चीज़ों को अन्य देश के लोगों द्वारा खरीदा जाता था। हम अक्सर रामराज की बात करते हैं। रामराज की बात इसलिए होती है कि उस वक्त भगवान राम के शासन में समाज का हर आदमी खुशहाल और अच्छी ज़िंदगी गुजारता था। भगवान राम की नज़र में हर इंसान एक समान था और उनके दौर में जस्टिस हर किसी को मिलता था। उनकी नज़र में ना कोई गरीब था और ना ही कोई अमीर। हालाँकि आज के दौर में रामराज की कल्पना करना बेमानी होगी, लेकिन उज्जैनी नगरी के राजा विक्रमादित्य भगवान राम के नक्शे कदम पर चल रहे थे। उन्होंने रामराज की स्थापना कर डाली थी। इसका नतीजा ये रहा कि उनके दौर में कोई भी आदमी परेशान नहीं था। वहीं रामराज के साथ उन्होंने उस दौर के हिंदुस्तान की इकोनॉमी को बुलंदियों पर पहुँचा दिया था। चारों तरफ़ खुशहाली थी। इनके शासनकाल में लोग गरीब नहीं हुआ करते थे, बल्कि उनके पास अच्छा पैसा होता था और दुख दर्द तकलीफों से ये लोग दूर रहते थे, क्योंकि राजा विक्रमादित्य अपनी प्रजा का खास ख्याल रखते थे। विक्रमादित्य का काल रामराज के बाद सर्वश्रेष्ठ माना गया है। विक्रमादित्य के पीरियड में हर नियम धर्मशास्त्र के हिसाब से बने होते थे। न्याय, राज सब धर्मशास्त्र के नियमों पर चलता था।
महाराज Vikramaditya ने केवल धर्म ही नहीं बचाया, बल्कि उनके राज को ही भारत का गोल्डन पीरियड भी कहा जाता है। Vikramaditya के काल में भारत का कपड़ा विदेशी व्यापारी सोने के वजन से खरीदते थे। भारत में इतना सोना आ गया था कि Vikramaditya के काल में सोने के सिक्के चलते थे। इतिहासकारों की माने तो Vikramaditya के दौर में लोग बाहर से यहाँ पर पढ़ने आते थे। इतना ही नहीं, यहाँ रिसर्च करने के लिए लोग पहुँचते थे। बिजनेस का एक नया सेटअप तैयार हो गया था। इसमें जब भी कोई बाहरी व्यक्ति भारत से किसी वस्तु का इंपोर्ट करता तो उसके बदले में सोना लिया जाता। इस वजह से सोने का चलन Vikramaditya के काल में बढ़ता जा रहा था। इतिहासकारों की माने तो इन वजहों से भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। Vikramaditya महान राजा थे जिन्होंने भारत को सोने की चिड़िया का खिताब दिया था। बहुत कम लोगों को पता है कि जब भारत में एक ऐसा दौर भी आया था जब रामायण और महाभारत जैसी रिलीजियस किताबें खो गई थीं, लेकिन ये चक्रवर्ती सम्राट Vikramaditya थे जिन्होंने फिर से रामायण और महाभारत को जिंदा किया और उनकी खोज कर फिर से स्थापित किया। उन्होंने भगवान विष्णु और शिव के मंदिर को बनवाया था। तुर्की के इस्तानबुल शहर की प्रसिद्ध लाइब्रेरी मकतब ए सुल्तानिया में एक ऐतिहासिक ग्रंथ है सायर उल ओकुल। उसमें राजा Vikramaditya से रिलेटेड एक चीज खास तौर पर मेंशन की गई है। इसमें कहा गया है कि वे लोग भाग्यशाली हैं जो उस समय जन्मे और राजा Vikramaditya के राज्य में जीवन व्यतीत किया। वो बहुत ही दयालु, उदार और कर्तव्यनिष्ठ शासक था जो हर एक व्यक्ति के कल्याण के बारे में सोचता था। उसने अपने पवित्र धर्म को हमारे बीच फैलाया, अपने देश के सूर्य से भी तेज विद्वानों को उस देश में भेजा ताकि शिक्षा का उजाला फैल सके। इन विद्वानों और ज्ञाताओं ने हमें भगवान की उपस्थिति और सत्य के सही मार्ग के बारे में बताकर एक परोपकार किया है। ये तमाम विद्वान राजा Vikramaditya के निर्देश पर अपने धर्म की शिक्षा देने यहाँ आए। चक्रवर्ती सम्राट Vikramaditya कोई साधारण इंसान नहीं थे। दरअसल ऐसा कहा जाता है कि Vikramaditya के ऊपर भगवान की कृपा थी। इस वजह से उनके पास कई चमत्कारी शक्तियां मौजूद थीं। चक्रवर्ती प्रतापी होने के साथ-साथ इस दुनिया के एकमात्र ऐसे इंसान थे जो सर्वगुण संपन्न थे। उन्हें सिंहासन बत्तीसी मिला था। सिंहासन बत्तीसी वो सिंहासन है जिसमें त्रिदेव का अंश है। ये सिंहासन सिर्फ उसी इंसान को मिलना था जिसमें ब्रह्मा, विष्णु, शिव की तरह बत्तीस गुण हो। ये सिंहासन बत्तीसी इस संसार में सिर्फ चक्रवर्ती सम्राट Vikramaditya को ही मिला। ये प्रमाण है Vikramaditya की महानता का। उनसे पहले ना कोई ऐसा हुआ है ना उनके बाद।
जब Vikramaditya ने दिया था खास मैसेज। कहते हैं भगवान जिंदगी में सबको मौका देते हैं, लेकिन कुछ लोग उस मौके का फायदा नहीं उठा पाते हैं। अक्सर लोग अपनी जिंदगी में बार-बार वही गलती करते हैं और सुधरने का नाम भी नहीं लेते हैं। इतना ही नहीं, लोग जिंदगी भर कंप्लेन करते हैं कि उनको जिंदगी में ये नहीं मिला, वो नहीं मिला। लेकिन कभी आपने सोचा है कि ईश्वर ने आपको मौका दिया हो और आपने उस मौके को एक पल में गंवा दिया हो? सम्राट Vikramaditya ने एक बार अपनी जनता को एक खास मैसेज देने के लिए एक बड़ा ऐलान किया था कि कल सुबह जब उनके महल का मेन दरवाजा खोला जाएगा तो तब जो भी आदमी जिस चीज पर अपना हाथ रख देगा वो उसकी हो जाएगी। सम्राट Vikramaditya का सिर्फ इतना ही कहना लोगों को रोमांचित कर डालने के लिए काफी था। सम्राट Vikramaditya के इस ऐलान के बाद लोग सिर्फ उनके इस ऐलान के बारे में सोचने लगे और किसी भी तरह ये मौका हाथ से नहीं जाने देना चाहते थे। आलम तो ये रहा कि लोग उस घड़ी का इंतजार दिल थाम कर करने लगे कि अगले दिन कब महल का मेन गेट खुलेगा और वो अपनी पसंद चीज को हासिल कर लेंगे। इस ऐलान के बाद लोगों में सिर्फ इसी बात को लेकर चर्चा हो रही थी कि वो कल कौन सी ऐसी चीज हासिल करने वाले हैं जिसकी चाहत उन्होंने बरसों से पाल रखी थी। उनको अंदर से खुशी थी कि वो चीज कल उनकी अपनी हो जाएगी। किसी ने कहा कि वो सबसे कीमती चीज पर अपना हाथ लगाए तो कोई कह रहा था कि वो एक ऐसी चीज हासिल करना चाहते हैं जिससे वो अमीर हो जाएं। इसी सोच में लोग पूरे दिन डूबे रहे और रात कटने का इंतजार करने लगे। खैर, किसी तरह से रात गुजर गई और वो सुबह भी आ गई जिसका लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। सबको केवल एक बात की चिंता सता रही थी कि वो किसी तरह से पहले पहुंचकर अपनी मनपसंद चीज को हाथ लगा दें ताकि वो चीज हमेशा के लिए उनकी हो जाए। सुबह जब महल का मेन गेट खुला तो लोगों की एकाएक भीड़ महल के गेट की तरफ बढ़ गई। लोग एक दूसरे को पीछे छोड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे थे और किसी भी तरह से उस चीज को छूने को बेताब थे। वहीं एक कोने में सम्राट Vikramaditya इस नजारे को देख रहे थे और अंदर ही अंदर खुश हो रहे थे। हालांकि इस भीड़ में से एक शख्स काफी अलग था और उसकी सोच सबसे अलग थी। उसने किसी भी तरह से किसी भी चीज को छूने की बजाय एक ऐसा काम कर डाला जिसके बारे में शायद ही किसी ने सोचा था। उस शख्स ने बगैर देर किए बड़ी समझदारी के साथ राजा Vikramaditya की तरफ वो बढ़ने लगा और राजा के करीब पहुंचने पर उसने उनको छू लिया। हाथ लगाते ही राजा Vikramaditya उसके हो गए और राजा की हर चीज भी उसकी हो गई। वहां पर मौजूद सभी लोग एकदम से हैरान रह गए और जब तक समझ पाते उसने अपना काम कर दिया था।
राजा Vikramaditya को अपना बना लिया था। वहाँ पर मौजूद कुलगुरु ने इस नजारे को देखने के बाद कहा कि जिस तरह राजा Vikramaditya ने सारी जनता को जो मौका दिया था, उस मौके का सही फ़ायदा नहीं उठा सकी। ठीक इसी तरह सारी दुनिया का मालिक भी हम सबको हर रोज मौका देता है, लेकिन अफसोस कि हम लोग भी हर रोज गलतियाँ करते हैं। हम भगवान को पाने की बजाय उस परम पिता की बनाई हुई दुनिया की चीज़ों की कामना करते हैं, लेकिन कभी भी हम लोग इस बात पर गौर नहीं करते कि क्यों ना दुनिया को बनाने वाले प्रभु को ही पा लिया जाए। कुलगुरु के वचनों को सुनकर समस्त जनता को समझ आ गया कि ये उनकी परीक्षा थी। उस परम पिता की बनाई हुई दुनिया की चीज़ों की कामना करते हैं, लेकिन कभी भी हम लोग इस बात पर गौर नहीं करते कि क्यों ना दुनिया को बनाने वाले प्रभु को ही पा लिया जाए। कुलगुरु के वचनों को सुनकर समस्त प्रजा को समझ आ गया कि ये उनकी परीक्षा थी। जब देवता मांगने पहुँचे Vikramaditya से न्याय। राजा Vikramaditya राम राज के लिए जाने जाते थे। सम्राट Vikramaditya के काल में कोई भी इंसान दुखी नहीं था और जहाँ तक न्याय या फिर जस्टिस की बात हो, वो Vikramaditya के यहाँ से कोई खाली हाथ नहीं गया। एक बार तो खुद देवताओं को Vikramaditya के पास न्याय के लिए आना पड़ा था। दरअसल देवलोक में इस बात को लेकर बहस छिड़ गई कि देवता गण में कौन सबसे ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ है। हर देवता अपने आप को सर्वश्रेष्ठ समझ रहे थे। इस वजह से लोगों के बीच एक दूसरे में विवाद पैदा हो गया। इसका नतीजा ये हुआ कि इस विवाद को सुलझाने के लिए देवतागण देवराज इंद्र के पास पहुँचे ताकि ये पता लग सके कि उनमें से सर्वश्रेष्ठ कौन है। सभी लोगों ने अपने अपने तरीके से अपनी बात देवराज इंद्र के पास रखी और उनसे कहा कि आप इसका फैसला कीजिए कि हम लोगों से सर्वश्रेष्ठ कौन है। सभी लोगों को इस सवाल का जवाब देवराज इंद्र से चाहिए था कि उनमें से सर्वश्रेष्ठ देवता कौन है। ये सब देखने के बाद देवराज इंद्र भी टेंशन में आ गए और काफ़ी गहरी सोच में डूबने पर मजबूर हो गए। देवराज, आपको निर्णय करना होगा कि नाइन प्लैनेट्स यानी नौ ग्रहों में सबसे बड़ा कौन है। देवराज भी चिंता में पड़ गए कि इनको क्या जवाब दूँ। शायद उस वक्त देवराज इंद्र के पास इसका सही जवाब नहीं था। तभी उन्होंने पृथ्वीलोक का रुख करने का फैसला किया। देवराज इंद्र की जहन में उस वक्त केवल एक ही नाम सामने आया था, जो इसका फैसला सही तरह से कर सकता था। वो थे पृथ्वीलोक में उज्जैनी सम्राट Vikramaditya. जस्टिस के मामले में उनका कोई सानी नहीं था। सम्राट Vikramaditya फ़ौरन ही दूध का दूध और पानी का पानी कर देते थे। ऐसे में देवराज इंद्र ने देवताओं से कहा कि आप लोग पृथ्वीलोक जाइए और सम्राट Vikramaditya से बात कीजिए, वही आपको सही जवाब दे सकते हैं।
उधर जैसे ही सम्राट Vikramaditya को इस बात की खबर लगी कि देवताओं का आगमन उनके यहाँ होने जा रहा है, उन्होंने फौरन देवताओं के स्वागत की तैयारी शुरू कर दी। जैसे ही देवताओं ने महल के अंदर कदम रखे तो खुद सम्राट Vikramaditya ने उनका स्वागत किया। हालाँकि अभी कुछ वक्त ही गुजरा था कि देवताओं ने अपने आने की असली वजह सम्राट Vikramaditya को बताने में भी देर नहीं की और फौरन पूछ लिया कि हम में से सर्वश्रेष्ठ कौन है। हालाँकि उनके सवाल से सम्राट Vikramaditya भी काफी परेशान हो गए थे, क्योंकि उनको ये समझ नहीं आ रहा था कि सभी देवता अपनी अपनी पावर की वजह से काफी महान हैं। ऐसे में किसको सर्वश्रेष्ठ कहा जाए, ये फैसला करना कोई आसान काम नहीं था। सम्राट Vikramaditya को ये भी पता था कि अगर वो किसी एक को कहेंगे तो दूसरे देवता नाराज हो सकते हैं और उनको इसके बदले में बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। सम्राट Vikramaditya को ये भी पता था कि ये उनके पास आए हैं तो कुछ सोचकर ही आए होंगे। ऐसे में उन्होंने इसका जवाब खोजने के लिए अच्छी तरकीब निकाली। Vikramaditya चाहते थे कि कोई ऐसा प्लान हो जिससे देवताओं को उनका सही जवाब मिल जाए और कोई नाराज भी ना हो। सम्राट Vikramaditya ने प्लानिंग के तहत अलग-अलग सोना, तांबा, कांस्य, चंडी के आसन को बनवाने का फैसला किया। इसके बाद आसन बनकर आ गए और सभी को एक के बाद एक रखने को कहा और सभी देवताओं को उन पर बैठने को कहा। उसके बाद राजा ने कहा, फैसला हो गया, जो सबसे आगे बैठे हैं वो सबसे ज्यादा श्रेष्ठ हैं। इस हिसाब से शनिदेव सबसे पीछे बैठे थे। राजा की ये बात सुनकर शनिदेव बहुत गुस्से में आ गए और Vikramaditya पर बिगड़ते हुए बोले कि तुमने मेरा घोर अपमान किया है, जिसका दंड तुम्हें अवश्य भुगतना पड़ेगा। तुम मेरी पावर को नहीं जानते हो, मैं चाहूँ तो तुम्हें तबाह और बर्बाद कर दूँगा। शनिदेव यहीं नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि तुम्हारा सर्वनाश कर दूँगा। सूर्य एक राशि पर एक महीने, चंद्रमा सवा दो दिन, मंगल डेढ़ महीने, बुध और शुक्र एक महीने, बृहस्पति तेरह महीने रहते हैं, लेकिन मैं किसी राशि पर साढ़े सात वर्ष रहता हूँ। बड़े-बड़े देवताओं पर मेरा कहर टूटा है। राम को साढ़े साती के कारण ही वन में जाकर रहना पड़ा और रावण को साढ़े साती के कारण ही युद्ध में मौत की नींद सोनी पड़ी। आखिरकार सभी देवता ने वहाँ से जाने का फैसला किया, लेकिन शनिदेव अपने साथ हुए इस बर्ताव को भूले नहीं थे और सम्राट Vikramaditya को सबक सिखाने की तैयारी कर डाली। इसका नतीजा ये हुआ कि सम्राट Vikramaditya को सजा देने के लिए एक घोड़े पर बिजनेसमैन के रूप में वहाँ फिर से पहुँच गए। ऐसे में घोड़े को देखकर सम्राट Vikramaditya से रहा नहीं गया और उन्होंने घोड़ा खरीदने की इच्छा जाहिर कर दी। उनकी ये इच्छा पूरी हो गई थी और उन्होंने वो घोड़ा खरीद लिया। इसके बाद सम्राट Vikramaditya ने उस घोड़े की सवारी करने का मन बनाया और उस पर सवार हो गए थे, लेकिन घोड़ा तेजी से भागने लगा और सम्राट Vikramaditya को ले एक घने जंगल में जा पहुँचा।
जंगल काफ़ी घना था और वहाँ पर कोई भी इंसान मौजूद नहीं था। इस वजह से सम्राट Vikramaditya जंगल में अकेले भूखे प्यासे भटकते भटकते एक जगह पहुँच गए। तभी सम्राट Vikramaditya को वहाँ पर एक सेठ मिला और उसने सम्राट Vikramaditya की इस हालत को देखकर उन पर तरस आ गया और उन्हें लेकर अपने घर आ गए। सम्राट Vikramaditya के आने से सेठ को काफ़ी फ़ायदा हुआ और सेठ को यकीन हो गया कि उसके साथ जो शख्स आया है, उसकी वजह से उसको आज बिज़नेस में काफ़ी फ़ायदा हुआ है। सेठ को लगा कि ये मेरे लिए यकीनन बहुत भाग्यशाली है। सेठ के घर में एक सोने का हार खूंटी से लटका हुआ था। सेठ Vikramaditya को घर में कुछ देर अकेला छोड़कर किसी काम से बाहर गया तो इस बीच खूंटी सोने का हार निकल गई। सेठ जब वापस आया तो सोने के हार को ना पाकर बहुत गुस्से में आ गया। सेठ को लगा कि Vikramaditya ने उनका हार गायब कर दिया है। सेठ अपनी शिकायत लेकर फ़ौरन वहाँ के राजा के पास पहुँच गया और सारे मामले की जानकारी दी। राजा ने Vikramaditya से पूछा कि क्या ये सच है? तो Vikramaditya ने बताया कि जिस खूंटी पर सोने का हार लटक रहा था, वो खूंटी उस हार को निगल गई। राजा को इस बात पर बिल्कुल भरोसा नहीं हुआ और राजा ने Vikramaditya के हाथ पैर काट देने की सजा सुना दी। अब Vikramaditya के हाथ पैर को काटकर नगर के चौराहे पर रख दिया गया। वक्त गुजर रहा था, लेकिन एक दिन उधर से एक तेली गुजरा। उसने जब Vikramaditya की हालत देखी तो उसे बहुत अफसोस हुआ और वो उन्हें अपने साथ लेकर अपने घर आ गया। एक दिन राजा Vikramaditya मल्हार गा रहे थे और उसी रास्ते से उस नगर की राजकुमारी जा रही थी। उसने जब मल्हार की आवाज़ सुनी तो वह आवाज़ का पीछा करते करते Vikramaditya के पास पहुँची और उनकी ये हालत देखकर बहुत दुखी हुई और अपने महल जाकर पिता से Vikramaditya से शादी करने की जिद करने लगी। राजकुमारी की बात सुनकर राजा काफ़ी गुस्से में आ गया और उसने शुरू में मना कर दिया। लेकिन एक बाप बेटी की जिद के आगे हार गया और उसने दोनों की शादी करा दी। वहीं तब Vikramaditya पर शनिदेव की साढ़े साती खत्म हो गई थी और फिर एक दिन शनिदेव Vikramaditya के सपने में आए और बताया कि उनका यह हाल किसी और नहीं बल्कि शनिदेव ने किया। शनिदेव ने कहा कि उनके प्रकोप की वजह से उनका ये हाल हुआ है। तब राजा ने कहा, हे प्रभु, आपने जितना कष्ट मुझे दिया उतना किसी को ना देना। शनिदेव ने राजा को कहा, जो शुद्ध मन से मेरी पूजा करेगा, शनिवार का व्रत रखेगा, वो हमेशा मेरी कृपा का पात्र रहेगा। सुबह हुई तो राजा के हाथ पैर वापस आ चुके थे। राजकुमारी ने जब ये देखा तो बहुत प्रसन्न हुई। इसके बाद राजा पूरी तरह से ठीक हो गए और फिर उन्होंने सबको अपने बारे में बताया। इसके अलावा उन्होंने उस पूरी घटना का ज़िक्र किया जिसकी वजह से उनका ये हाल हुआ था। उधर सेठ को सम्राट Vikramaditya के बारे में भी सब कुछ पता चल गया था और वो अपनी गलती पर काफ़ी शर्मिंदा हुए और तेली।
फ़ौरन सम्राट के घर पहुंचकर सम्राट Vikramaditya के पैरों में गिरकर माफ़ी मांगने लगा। सम्राट Vikramaditya ने उसे माफ़ कर दिया क्योंकि ये सब तो शनिदेव की वजह से हुआ था। सेठ राजा को अपने घर ले गया और उसे भोजन कराया। तभी इसी दौरान सबके देखते देखते उस खूंटी ने वो हार उगल दिया। सेठ जी ने अपनी बेटी की शादी भी राजा के साथ करा दी और बहुत सारा पैसा, सोना और जेवरात के साथ उनको अपने यहाँ से विदा किया। राजा Vikramaditya राजकुमारी मोहिनी और सेठ की बेटी के साथ उज्जैनी पहुँचे तो नगरवासियों ने उनका जोरदार स्वागत किया। इतना ही नहीं, लोगों ने उस रात उज्जैनी नगरी में दीप जलाकर दिवाली मनाई। अगले दिन राजा Vikramaditya ने पूरे राज्य में घोषणा करवाई, शनिदेव सब देवों में सर्वश्रेष्ठ हैं। जब जनता का मन टटोलते Vikramaditya ने किया ये काम। आज के दौर में बहुत कम ऐसी सरकारें होती हैं जो सीधे तौर पर जनता से जुड़ती हों। पहले जो भी राजा या महाराजा हुए हैं वो अपनी जनता के साथ सुख और दुख दोनों में साथ खड़े रहते थे, लेकिन मौजूदा दौर में शायद ही कोई ऐसा देश हो जो अपनी जनता से सीधे तौर पर जुड़ा रहता हो। हालाँकि अगर आप मौजूदा दौर की बात करें तो जनता दरबार आजकल की सरकारें जरूर लगाती हैं, लेकिन वो कितनी कारगर हैं वो आप भी जानते हैं। वहीं आप इंडियन हिस्ट्री को देखेंगे तो एक राजा आपको ऐसा मिलेगा जिसने जनता से सीधे तौर पर जुड़ने के लिए नई तरकीब निकाली थी और उसी तरकीब के सहारे वो अपनी जनता के सुख दुखों का ख्याल रखते थे। ये राजा कोई और नहीं बल्कि सम्राट Vikramaditya थे जो जनता को अपना समझते थे। ऐसा कहा जाता है कि जनता का मन टटोलने के लिए अक्सर वो शहरों का दौरा करते थे, लेकिन एक राजा के तौर पर नहीं बल्कि एक आम इंसान के तौर पर वो लोगों से मिलते थे और उनकी परेशानियों को सुनते थे। इसके लिए वो अपना असली रूप छोड़कर दूसरे वेश में जनता के बीच जाना पसंद करते थे। राजा Vikramaditya का शासन अरब देश तक फैला हुआ था और उन्होंने अपने राज्य में राम राज्य की स्थापना की और भारत का राजदूत बनकर भारतीय संस्कृति को पूरी दुनिया तक पहुंचाया। अपने राज्य में न्याय व्यवस्था कायम रखने के लिए हर संभव प्रयास करते थे। इतिहास में वे सबसे लोकप्रिय और न्यायप्रिय राजाओं में से एक माने जाते हैं। सम्राट Vikramaditya के जीवन से ही सिंहासन बत्तीसी और विक्रम बेताल से जुड़ी कई स्टोरीज हैं जो हम आगे के एपिसोड में जानेंगे। Vikramaditya के राज्य की सुरक्षा की जिम्मेदारी देवियाँ करती थीं। Vikramaditya को माता हरसिद्धि और माता बगलामुखी के दर्शन हुए थे और फिर उनको आशीर्वाद दिया था। ऐसे में पूरे राज्य की रक्षा के लिए आसपास की देवियों का पहरा हुआ करता था। उनमें से एक हरसिद्धि देवी थीं। उज्जैन शहर के इतिहास को आप देखेंगे तो आपको भगवती श्री हरसिद्धि जी का स्थान देखने को मिल सकता है। इस स्थान को लेकर कहा जाता है कि सती के शरीर का अंश अर्थात हाथ की कोहनी मात्र है।
जो शिवजी द्वारा छिन्न भिन्न किए जाने के समय वहाँ आकर गिर गई थी। इसके अलावा कुछ प्रमाण ये भी मिले हैं कि हर सिद्धि देवी जी सम्राट विक्रमादित्य की आराध्या रही हैं। मंदिर के पीछे एक कोने में कुछ सिर सिंदूर चढ़े हुए रखे हैं। ये विक्रमादित्य के सिर बतलाए जाते हैं। विक्रम ने देवी की प्रसन्नता प्राप्त करने के लिए ग्यारह बार अपने हाथों से अपने मस्तक की बलि दी थी, पर बार बार सिर आ जाता था, लेकिन बारहवीं बार सिर नहीं आया था। यहाँ शासन संपूर्ण हो गया। इस तरह की पूजा प्रति बारह वर्षों में एक बार की जाती थी। विक्रमादित्य एक ऐसे सम्राट थे कि वो किसी के दुखों को देख नहीं सकते थे। उनके बारे में यही कहा जाता था कि उनकी कोशिश यही होती थी कि उनके राज में सब सुखी रहें और वो पूरी तरह से रामराज की तरह उनका शासन चलाएँ। इतना ही नहीं, वो भी ये बर्दाश्त नहीं करते थे कि दूसरे राज्य में कोई जनता पर जुल्म करे। उसी दौर में एक नगर होता था डोंगरगढ़। बताया जाता है कि करीब ढाई हज़ार वर्ष पहले डोंगरगढ़ को कामाख्या नगरी के नाम से जाना जाता था, जहाँ राजा वीरसेन का शासक था। इसे लोग उस वक्त कामाख्या नगरी के नाम से जानते थे। छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव ज़िले में कई ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पहाड़, जंगल और हरियाली है। डोंगरगढ़ भी ऐसा ही इलाका है जहाँ हरी भरी पहाड़ियों के शीर्ष पर बगलामुखी देवी माता बगलेश्वरी के रूप में विराजमान है। डोंगरगढ़ की सबसे ऊँची चोटी पर विराजी डोंगरगढ़ की बमलेश्वरी माता का इतिहास काफ़ी पुराना है। ऐसे तो यहाँ पूरे साल भक्तों की भीड़ लगी रहती है, लेकिन नवरात्रि के दौरान यहाँ भव्य मेला लगता है। वहाँ पर वीरसेन का राज हुआ करता था, लेकिन उनकी कोई औलाद नहीं थी। इसके बाद उन्होंने शिवजी और माँ दुर्गा की पूजा की, तब जाकर उनको एक बेटा मदन सेन हुआ था। उसके बाद वीरसेन ने यहाँ कामाख्या नगरी में माँ बमलेश्वरी का मंदिर बनवाया। इसके बाद राजा मदन सेन के पुत्र कामसेन ने यहाँ शासन किया। कामसेन के दरबार में नृत्य कला में प्रवीण कामकंदला व अलौकिक संगीतज्ञ और मधुर गायक माधव नल थे। दोनों के बीच अतः प्रेम था, लेकिन किसी कारण से माधव नल को कामाख्या नगरी से अलग थलग कर दिया गया। इसके बाद वो फ़ौरन उज्जैन के राजा विक्रमादित्य के पास पहुँच गए और अपने ऊपर हुए जुल्म को बताया। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी बताया कि क्यों ऐसी परिस्थिति में उनको कामाख्या नगरी छोड़नी पड़ी। इसके बाद राजा विक्रमादित्य ने उनकी बात सुनी और फिर तय किया कि वो कामाख्या नगरी पर चढ़ाई करेंगे, ताकि उसको वो न्याय दिला सकें। कामसेन और विक्रमादित्य के बीच जोरदार जंग हुई। इसके बाद विक्रमादित्य ने जीत हासिल की और फिर कामाख्या नगर पूरी तरह से तबाह हो गया। लेकिन डोंगरगढ़ बचा और माता के मंदिर को कोई नुकसान नहीं हुआ। जंग के बाद विक्रमादित्य ने माधव नल और कामकंदला की प्रेम की परीक्षा लेने के लिए ये अफवाह फैला दी कि जंग में माधव नल वीरगति को प्राप्त हो गया है।
जैसे ही काम कंदला को यह पता चला कि माधव नल वीर गति को प्राप्त हो गया है तो उसने देर किए बिना एक तालाब में कूदकर अपनी जान दे दी। मंदिर के नीचे यह तालाब आज भी मौजूद है। दूसरी ओर कामकंदला की मौत की खबर माधव नल को पता लगी तो उसने भी मौत को गले लगा लिया। वहीं राजा विक्रमादित्य को जब ये सारी बातें पता चली तो उन्हें गहरा दुख हुआ और अपनी गलती का एहसास भी हो गया। इसके बाद उन्होंने माँ बगलामुखी की पूजा करनी शुरू कर दी, लेकिन माँ बगलामुखी ने उनको दर्शन नहीं दिए। तब विक्रमादित्य ने अपनी जान देने की कोशिश की, तब उस वक्त माँ बगलामुखी ने राजा को दर्शन दिए। इस पर राजा विक्रमादित्य ने माधव नल कामकंदला को फिर से जीवन देने की विनती की और साथ ही ये वरदान मांगा कि वो कामाख्या नगरी में ही स्थापित हो जाएँ। तभी माँ बगलामुखी साक्षात रूप में यहाँ है। ऐसा कहा जाता है, बगलामुखी का ही परिवर्तित नाम बमलेश्वरी है। वरदान मांगने पर राजा ने कामकंदला और माधव नल का जीवन और माँ बगलामुखी के कामाख्या में ही निवास करने का वरदान मांगा। जुड़ी कहानियाँ। बेताल पच्चीसी। शायद ही इसके बारे में कोई ना जानता हो। नब्बे के दशक में लोग बेताल पच्चीसी खूब शौक से देखते थे, लेकिन क्या आपको मालूम है कि बेताल पच्चीसी आखिर कहाँ से आया? दोस्तों, प्राचीन समय की एक संस्कृत बुक है जो संस्कृत संस्करण में बेताल पंचय विंशतिका से ली गई है और इसमें करीब 25 कहानियों का ज़िक्र है। तब इसको लेकर टीवी सीरीज़ भी बनाई गई थी, जिसे लोग खूब शौक से देखते थे। दोस्तों, वहीं कश्मीर के कवि सोमदेव ने बेताल पच्चीसी को संस्कृत में लिखा और नाम दिया कथा सरित्य सागर। बेताल पच्चीसी के रचयिता बेताल भट्ट थे। ऐसा माना जाता है कि विक्रमादित्य के नौ रत्नों में से एक थे। ये किताब काफ़ी लोकप्रिय हुई और इस पर एक सीरीज़ भी बनाई गई। इस कहानी में देख सकते हैं कि एक बेताल यानी भूत है जो राजा विक्रमादित्य की पीठ पर बैठ जाता है। कहते हैं कि इस पुस्तक की रचना चार सौ ईसा पूर्व में हुई थी। कश्मीर के महाकवि सोमदेव भट्टराव ने इसको फिर से संस्कृत में लिखा और कथा सरित्य सागर नाम दिया। हालाँकि इसके बाद वक्त जैसे जैसे गुजरा, इस बेताल पच्चीसी का लोगों में क्रेज भी बढ़ने लगा। इतना ही नहीं, इसके बाद कई लैंग्वेज में इस किताब को लिखा गया। बेताल के द्वारा सुनाई गई रोचक कहानियाँ सिर्फ़ दिल बहलाने के लिए नहीं होती थीं, बल्कि उनमें कई मैसेज होते थे जो इंसान के लिए एक बहुत बड़ा सबक होता था। क्या सही है और क्या गलत, इसको यदि हम ठीक से समझ लें तो सभी प्रशासक राजा विक्रम की तरह न्यायप्रिय बन सकेंगे और छल और द्वेष छोड़कर कर्म और धर्म की राह पर चल सकेंगे। इस प्रकार ये कहानियाँ न्याय, राजनीति और विषम परिस्थितियों में सही निर्णय लेने की क्षमता को डेवलप करने का काम करती थीं। आज के नए दौर में लोगों के लिए सम्राट विक्रमादित्य से जुड़ी कहानियाँ ज़िंदगी में बहुत काम आ सकती हैं। इसमें कहा गया है कि बेताल नाम का प्रेत राजा विक्रम को हर रोज एक स्टोरी सुनाता था और जब स्टोरी खत्म होती थी तब वो एक सवाल राजा से किया करता था। राजा उत्तर देने के लिए विवश हो जाते थे। दरअसल बेताल ने एक कंडीशन लगा रखी थी कि अगर राजा कुछ भी बोलेंगे तो वो फिर से भाग जाएगा और पेड़ पर चला जाएगा। लेकिन क्या आपको पता है बेताल पच्चीसी की शुरुआत कैसे हुई? हम आपको इस एपिसोड में बताने जा रहे हैं कि आखिर कैसे बेताल पच्चीसी की कहानी की शुरुआत हुई। बात सैकड़ों साल पुरानी है। धारा नगरी में गंधर्व सेन नाम का एक राजा हुआ करता था। उस राजा की चार रानियाँ थीं। उसके छह लड़के थे, लेकिन एक दिन उस राजा की मौत हो जाती है। राजा के बाद उसका बेटा शंख उस गद्दी पर बैठ जाता है। उसने कुछ दिन तो पूरे राज को चलाया, लेकिन छोटे भाई विक्रम ने उसे मार डाला और स्वयं राजा बनकर बैठ गया। इतना ही नहीं, अपने हुनर के बल पर वो बहुत जल्द जम्बू द्वीप का राजा बन बैठा और एक दिन उसने सोचा कि क्यों ना पूरे देश का दौरा किया जाए और उसने इसी मन के साथ अपनी गद्दी अपने छोटे भाई भृतहरि को सौंप दी। इसके बाद योगी बनकर पूरे देश का दौरा करने वो निकल पड़ा। दूसरी ओर एक शहर में एक ब्राह्मण तपस्या करता था। एक दिन देवता ने खुश होकर उसे एक फल देते हुए कहा कि इसको जो कोई भी खाएगा वो ज़िंदगी भर अमर हो जाएगा। ब्राह्मण ने उस फल को खाने के बजाय अपनी पत्नी को देते हुए सारी बात बताई। ब्राह्मणी बोली, हम अमर होकर क्या करेंगे? हमेशा भीख मांगते रहेंगे। इससे तो मरना ही अच्छा है। तुम इस फल को ले जाकर राजा को दे आओ और बदले में कुछ धन ले आओ। इसके बाद ब्राह्मण फल लेकर राजा भृतहरि के पास पहुँचा। भृतहरि ने फल ले लिया और ब्राह्मण को स्वर्ण मुद्राएँ देकर विदा कर दिया। वहीं भृतहरि अपनी एक राजा को दिल से चाहता था, इसलिए उसने महल में जाकर वो फल उसी को दे दिया। इसके बाद रानी की दोस्ती शहर के कोतवाल से थी। रानी ने उस फल को कोतवाली को देने का फैसला किया, जबकि कोतवाल ने उस फल को वेश्या को दे दिया। वेश्या ने सोचा कि यह फल तो राजा को खाना चाहिए, वो उसे लेकर राजा भृतहरि के पास गई और उसे दे दिया। भृतहरि ने उसे बदले में काफ़ी सारा पैसा देकर विदा कर दिया। लेकिन जब उसने फल को अच्छी तरह से देखा तो पहचान लिया कि ये तो वही फल है। उसे दुख हुआ, लेकिन उसने किसी से कुछ नहीं कहा। उसने महल में जाकर रानी से उस फल के बारे में जानना चाहा और कड़े सवाल पूछते हुए कहा कि उस फल का तुमने क्या किया? रानी ने कहा, मैंने उसे खा लिया। लेकिन राजा ने उस फल को फ़ौरन निकालकर उसके सामने रख दिया। रानी पूरी तरह से चौंक गई और उसके बाद उसने सारी बातें सच सच बता दी। इसके बाद भृतहरि ने पूरी बात की जाँच की, तब जाकर उसे भी पूरे सच का पता चल गया। उसके बाद भृतहरि बहुत दुखी हुआ। उसने सोचा, ये दुनिया माया जाल है, इसमें अपना कोई नहीं। इसके बाद उसने उस फल को धोया और खुद ही खा लिया। इसके बाद राजपाट छोड़ा, योगी बन गए और जंगल में तपस्या करने चले गए। भृतहरि के जंगल में चले जाने से विक्रम की गद्दी खाली हो गई। जब राजा इंद्र को इसकी जानकारी मिली तो उन्होंने एक देव को धरा नगरी की रखवाली के लिए भेज दिया। ऐसे में वो देवधरा नगरी की रखवाली में लग गया।
भर्तृहरि के राजपाट छोड़कर वन में चले जाने की बात एक दिन विक्रम को किसी तरह से पता चल गई और उसने फिर से अपने देश लौटने का फैसला किया। इसके बाद राजा की यहाँ पर देव से मुलाकात होती है, जिसने बताया कि हे राजन, एक नगर और एक नक्षत्र में तुम तीन आदमी ने जन्म लिया था। तुम राजा के रूप में पैदा हुए थे, वहीं दूसरा तेली के और तीसरे ने कुम्हार के रूप में जन्म लिया। तुम यहाँ पर राज करते थे, जबकि तेली पाताल का राज करता था। उसने आगे बताया कि कुम्हार ने तेली को मार दिया और शमशान में सिरस के पेड़ पर लटका दिया। अब वो तुम्हें मारने की फिराक में है, उससे बचकर रहना। इतना कहकर देव चला गया और राजा महल में आ गए। राजा को महल में आता देख लोगों में खुशी का माहौल पैदा हो गया। हालाँकि बाद में शांतिशील नाम का एक योगी राजा के पास दरबार में पहुँचा और उनको एक फल देकर वहाँ से निकल गया। राजा को लगा कि देव ने जिस इंसान के बारे में बताया है, शायद ये इंसान वही तो नहीं। इस सोच के साथ उन्होंने उस फल को नहीं खाया और सेनापति को देने का फैसला किया। योगी आता और राजा को एक फल दे जाता। यह भी इत्तेफाक था कि एक दिन राजा ने योगी द्वारा दिए गए फल को एक वानर को दे दिया। वानर ने फल तोड़ा तो उसमें से बड़ा सा हीरा निकला। हीरे में इतनी चमक थी कि सबकी आँखें एकदम से उस हीरे पर टिक जाती हैं। राजा को बड़ा अचरज हुआ। उसने योगी से पूछा, आप ये हीरा रोज मुझे क्यों दे देते हैं? योगी ने जवाब देते हुए कहा कि महाराज, राजा, गुरु, ज्योतिषी, वैद्य और बेटी इनके घर कभी खाली हाथ नहीं जाना चाहिए। इसके बाद राजा ने सेनापति को बुलाया और सभी फल को मंगवाते हुए तुड़वाना शुरू कर दिया। तब देखा गया कि सभी फलों में से एक एक हीरा निकलने लगा। ये सब देखकर राजा की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसने जौहरी को फ़ौरन बुलाया और उनका दाम पूछा। जौहरी ने कहा कि महाराज, ये इतने कीमती हैं कि इनका मोल करोड़ों रुपए में भी नहीं आंका जा सकता। इतना ही नहीं, ये एक एक हीरा राज्य के बराबर है। इतना सुनना था कि राजा ने योगी का हाथ पकड़कर उसे अकेले में ले गया। वहाँ जाकर योगी ने कहा, महाराज, बात यह है कि गोदावरी नदी के किनारे शमशान में मैं एक मंत्र सिद्ध कर रहा हूँ। उसके सिद्ध हो जाने पर मेरा मनोरथ पूरा हो जाएगा। तुम एक रात मेरे पास रहोगे तो मंत्र सिद्ध हो जाएगा। एक दिन रात को तुम अकेले मेरे पास आ जाना। राजा ने हाँ कर दी। वो दिन आने पर राजा अकेला वहाँ पहुँचा। इसके बाद योगी ने उसे अपने पास बैठने को कहा। तब राजा ने पूछा, मेरे लिए क्या आज्ञा है? योगी ने कहा, राजन, यहाँ से दक्षिण दिशा में थोड़ी दूरी पर शमशान होगा। वहाँ पर एक पेड़ नज़र आएगा, उस पर एक मुर्दा लटका नज़र आएगा। उसे आपको मेरे पास लाना है। योगी ने आगे कहा कि जब तक उस मुर्दे को पकड़कर लाओगे, तब तक मेरी सारी पूजा पाठ पूरी हो जाएगी। उसके बाद राजा वहाँ से निकल गया और अमावस्या की तरह काली रात थी और सन्नाटा पसरा हुआ था। वहाँ जोरदार बिजली कड़क रही थी और पानी भी तेज तेज बरस रहा था और जहरीले सांप भी रास्ता रोकने के लिए काफ़ी थे। लेकिन राजा ने हिम्मत नहीं हारी। आखिरकार उस पेड़ के पास पहुँच गए और वहाँ पेड़ पर रस्सी से बंधा प्रेत लटक रहा था। राजा पेड़ पर चढ़ गया और तलवार से रस्सी काट दी। प्रेत नीचे गिर पड़ा। राजा ने नीचे आकर पूछा, तू कौन है? राजा का इतना कहना था कि वो प्रेत हंस पड़ा। राजा को ये सब देखकर काफ़ी हैरानी हुई। तभी वो प्रेत फिर से पेड़ पर जा लटका। राजा फिर चढ़कर ऊपर गया और रस्सी काट प्रेत को अपनी पीठ पर लाद लिया। रास्ते में वो बोला, मैं बेताल हूँ, तू कौन है और मुझे कहाँ ले जा रहा है? राजा ने परिचय दिया और कहा, मैं तुझे योगी के पास ले जा रहा हूँ। बेताल बोला, राजा, मैं एक शर्त पर चलूँगा। अगर तू रास्ते में बोलेगा तो मैं लटक कर पेड़ पर वापस आ जाऊँगा। राजा ने उसकी बात मान ली। फिर बेताल बोला, पंडित, चतुर और ज्ञानी, इनके दिन अच्छी अच्छी बातों में बीतते हैं, जबकि मूर्खों के दिन कलह और नींद में। बेहतर होगा कि हमारा सफ़र अच्छी बातों की चर्चा में बीत जाए। इसलिए राजा, मैं तुझे एक कहानी सुनाता हूँ। इस तरह से बेताल पच्चीसी की कहानियों की शुरुआत होती है। बेताल हर एक कहानी राजा विक्रम को सुनाता था और कहानी के आखिर में वो एक सवाल पूछ लेता था, जब भी राजा विक्रम उसका जवाब दिए बगैर नहीं रहते थे। वहीं बेताल ने शर्त लगा रखी है कि अगर राजा बोलेगा तो वो उससे रूठ कर फिर से पेड़ पर जा लटकेगा। लेकिन ये जानते हुए भी सवाल सामने आने पर राजा से चुप नहीं रहा जाता। ये सुनकर बेताल गायब हो जाता है और पेड़ पर जा लटकता है। राजा पीछे पीछे दौड़ा और बेताल को फिर से पकड़ कर लाया। फिर एक कहानी, फिर एक सवाल, हर सवाल का जवाब राजा दे देता। बस ये सिलसिला यूँ ही चलता रहा पच्चीस बार। इस पर एक टीवी शो भी बनाया गया है और हर कहानी आखिर में कोई ना कोई सीख देकर जाती थी। सिंहासन बत्तीसी का राज। जिस तरह से बेताल पच्चीसी फ़ेमस हुई तो उसी तरह सिंहासन बत्तीसी को लोग खूब याद करते हैं। सिंहासन बत्तीसी को लेकर एक बेहद रोचक जानकारी है। हालाँकि आज भी किसी को पता नहीं है कि विक्रमादित्य के रहस्य में सिंहासन का क्या हुआ। इस पर इतिहासकारों के अलग अलग मत हैं, पर इससे जुड़ी एक जानकारी काफ़ी प्रचलित है। दरअसल, ये सिंहासन धार के राजा राजा भोज को मिला था। सिंहासन मिलने की वजह से मालवा का इतिहास पूरी तरह से बदल गया था। हम इस एपिसोड में सिंहासन बत्तीसी के बारे में चर्चा करेंगे। जहाँ सिंहासन बत्तीसी की बात है तो इसको लेकर काफ़ी फ़ेमस कहानी है। उस प्राचीन भारत के राज्य उज्जैन में राजा भोज हुआ करते थे। उनके बारे में कहा जाता है कि वो लोगों की काफ़ी मदद करते थे और अपने राज्य की जनता का पूरा ख्याल रखते थे। उनके राज्य में एक किसान था और उसका अपना खेत था। इस खेत की खास बात यह थी कि साग सब्ज़ी खूब अच्छी होती थी।
और उसकी ज़मीन फ़सल के लिए सबसे अच्छी मानी जाती थी, लेकिन खेत के बीचों बीच थोड़ी सी ज़मीन बंजर रह गई थी। हालाँकि किसान ने उस ज़मीन पर कई तरह के बीज डालकर फ़सल उगानी चाहिए, लेकिन वहाँ कुछ उगा नहीं। वहीं किसान ने खेत की रखवाली करने वाला एक मंच बनाया था। हालाँकि जब वो मंच पर चढ़ता, अपने आप चिल्लाने लगता, कोई है? राजा भोज को पकड़ लाओ और सजा दो। मेरा राज्य उससे ले आओ। जाओ, जल्दी जाओ। इसके बाद पूरे शहर में ये बात जंगल की आग की तरह फैलती हुई राजा भोज के पास पहुँच गई। इसके बाद राजा ने कहा कि वो खेत जाएँगे और वो सारी बातों को अपनी आँखों से देखेंगे और सुनेंगे। इसके बाद खुद राजा वहाँ पहुँच गए। राजा भोज जब उस जगह पहुँचे तो उन्होंने भी वही देखा कि किसान मचान पर खड़ा है और कह रहा है, राजा भोज को फ़ौरन पकड़ कर लाओ और मेरा राज्य उससे ले लो। इतना सुनना था, राजा सोच में डूब गए और फ़ौरन वापस महल लौट गए। इस पूरी घटना से वो काफ़ी अजीब महसूस कर रहे थे और रात भर इसी वजह से सो नहीं पाए। सुबह उठते ही उन्होंने राज्य के ज्योतिषियों और जानकार पंडितों को दरबार में बुलाया और अपनी परेशानी बताई। इसके बाद ज्योतिषियों और जानकार पंडितों ने सलाह दी कि मचान के नीचे कुछ छिपा है। राजा ने उसी समय आज्ञा दी कि उस जगह को खुदवाया जाए। इसके बाद वहाँ की खुदाई शुरू की गई और जब मिट्टी निकाली गई तो अचानक एक सिंहासन नज़र आया। उस सिंहासन के चारों ओर आठ आठ पुतलियाँ, यानी कुल बत्तीस पुतलियाँ खड़ी थीं। ये सब देखकर सभी लोग हैरान रह गए। इस बात की जानकारी राजा को दी गई तो फ़ौरन सिंहासन बाहर निकालने का फरमान जारी कर दिया, लेकिन वो बाहर नहीं आ सका। इसको लेकर एक पंडित ने राजा से कहा कि यह सिंहासन देवताओं का बनाया हुआ है। अपनी जगह से तब तक नहीं हटेगा जब तक कि राजा स्वयं इसकी पूजा अर्चना ना करें। इसके बाद राजा ने पूजा करनी शुरू की और इस तरह से सिंहासन बाहर आ गया। इसके बाद राजा की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। सिंहासन एकदम अलग तरह से चमक रहा था। इसमें कई तरह के रत्न जड़े थे। सिंहासन के चारों ओर बत्तीस पुतलियाँ बनी थीं। उनके हाथ में कमल का एक एक फूल था। पुतलियाँ ऐसी लगती मानो अभी बोल उठेंगी। इसके बाद राजा ने इस पर बैठने की सोची। इसके लिए उसने राज्य के पंडितों को बुलाकर कहा कि आप एक अच्छा मुहूर्त निकालें ताकि मैं इस पर बैठ सकूँ। पंडितों ने अच्छा दिन निकाला और इसको लेकर दूर दूर से लोगों को बुलाया और पूरे राज्य में एक उत्सव जैसा माहौल पैदा कर दिया गया। इसके बाद राजा ने उस पर बैठने की तैयारी की और अपना दायां पाँव आगे बढ़ाया। तभी सारी पुतलियाँ खिलखिलाकर हंस पड़ी। ये नज़ारा देखकर वहाँ पर मौजूद लोग भी हैरान रह गए। लोग इस सोच में पड़ गए कि आखिर कैसे ये बेजुबान पुतलियाँ हंस पड़ी। राजा ने अपना कदम वापस लेते हुए पुतलियों से पूछा, ओ सुंदर पुतलियों सच सच बताओ कि तुम क्यों हँसी? पहली पुतली का नाम था रत्न मंजरी। राजा की बात सुनकर वो बोली, राजन, आप बड़े तेजस्वी हैं, धनी हैं, बलवान हैं, लेकिन इन सब बातों का आपको घमंड भी है। जिस राजा का ये सिंहासन है, वो दानी, वीर और धनी होते हुए भी विनम्र थे, परम दयालु थे। राजा बड़े नाराज़ हुए। पुतली ने समझाया।
महाराज, ये सिंहासन परम प्रतापी और ज्ञानी राजा विक्रमादित्य का है। दोस्तों, ये सिंहासन बत्तीसी किसी और का नहीं, बल्कि राजा विक्रमादित्य का था। सिक्कों और मूर्तियों पर अंकित है विक्रमादित्य का नाम संवत। दोस्तों, कुछ लोग विक्रमादित्य के नाम को लेकर संदेह पैदा करते हैं। उनको ये लगता है कि सम्राट विक्रमादित्य नहीं थे, बल्कि ये एक तरह से लोगों के द्वारा फैलाई गई सोच है। इतना ही नहीं, इतिहास लिखने वालों ने सम्राट विक्रमादित्य को वो जगह नहीं दी जिसके वो हकदार थे। लेकिन आज भी उज्जैन में विक्रमादित्य से जुड़ी चीजें मौजूद हैं। आज से दो साल पहले इंडियन आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने भी इसकी पुष्टि की है। इंडियन आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट को प्राचीन सिक्कों और मूर्तियों पर विक्रमादित्य का नाम संवत मिले हैं, जो बता रहे हैं कि विक्रमादित्य का राज भारत में कायम था। इंडियन आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के अनुसार 2000 साल पुरानी चीजें अपने आप में विक्रमादित्य की कहानी को बयां करती हैं। रिसर्च में पाया गया है कि अमलेश्वर यानी अभी का नाम मंदसौर में ईसवी पूर्व प्रथम शती की ब्राह्मी लिपि के शिलालेख पर लिखा है। विक्रमादित्य ने यह तालाब बनवाया जो अभी भी है। इतना ही नहीं, ईसवी पूर्व प्रथम शती का तांबे का सिक्का है जिस पर लिखा है विक्रम और दूसरी तरफ उज्जैनी का चिन्ह है। उज्जैन में विक्रमादित्य की प्रतिमाएं भी हैं। हरिसिद्धि के पीछे रुद्रसागर विक्रम टीला, विक्रम विश्वविद्यालय परिसर, ऋणमुक्तेश्वर मंदिर, एक सिक्के की प्रदर्शनी में भी कुछ साल पहले सम्राट विक्रमादित्य के बारे में पता चला था। प्रदर्शनी में जो सिक्के थे उसमें ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी में उज्जैन के सर्वाधिक लोकप्रिय जननायक विक्रमादित्य का राजसी वेशभूषा में सिक्का चलन में आया था। सिक्के का वजन दो ग्राम और धातु तांबा थी। सिक्के पर राजा का चित्र बना था। उज्जैन में लेखा वाले सिक्के भी चलते थे। सिक्कों पर ब्राह्मी लिपि में राजा विक्रम लिखा है। इन सिक्कों पर गौर करें तो इसके एक तरफ देव शिव की इमेज थी तो दूसरी तरफ उज्जैन को लेकर एक इमेज हुआ करती थी। इस सिक्के का वजन करीब छह ग्राम कॉपर का था। कुल मिलाकर देखा जाए तो राजा विक्रमादित्य जैसा राजा कोई शायद ही इस धरती पर दूसरा पैदा हो, जिसने रामराज को कायम करके बताया था कि देखो कैसे जनता के लिए काम किया जाता है। सत्ता केवल अपने लिए नहीं होती है, बल्कि जनता के लिए होती है। हमें राजा विक्रमादित्य जैसे महान सम्राट के बारे में जानना चाहिए, ताकि ये पता लगे कि भारत में कैसी कैसी शख्सियतें पैदा हुई जो भारत के स्वर्णिम दौर की गवाही देती हैं। दोस्तों, ये थी हमारी series Vikramaditya a universal king. उम्मीद है आपको हमारी ये सीरीज पसंद आई होगी। आप अपने अनुभव और सुझाव हमें कमेंट करके बता सकते हैं। ऐसी और भी हिस्टोरिकल किंग से जुड़ी हुई सीरीज को सुनने के लिए सुनते रहिए कुकू एफएम। कुकू एफएम सुने जो मन चाहे।